एक महान गुर सिख गुरू खालसा पंथ दे बस्ते तन कुरुबान करन वाले उस सिद्की सिख जिननु अपां रुजाना अर्दास दे वेच भी याद कर देयां पाई सहिब पाई तारू सिंग साहिब जी अर्दास दे वेच अक्सर गुरू का सिख उनना दी कमाई दा त्यान तरके वाहे गुरू शबद दा उचारन कर दा उस महान गुर सिख दा अज जनम दे हडा भी है उनना दे जीवन दे उते भी आपां चाहत जरूर पावांगे के देखो जिनना गुर सिख दा नाम अर्दास दे वेच लिया जा रही है पहलना गुर सिख प्रिथम पगोती सिमर के अकाल पर खवाहे गुरू दे आद शक्ती प्रमातमा नू नमस्कार कर दे दसे पात सैयादा नाम उचारन कर दे अते नाल ही तानगुरू गरंस सहब जीनू नमस्कार कर दे सातगुरां दे नामातो बाद पंजा प्यारेया चार सहब जा देया चारी मुकतेया फटिया जपिया तपिया चितना गुपता जिन्ना ने नाम जपया, जिन्ना वंड के शकन दी सिखेया दिती है जिन्ना ने शर्ण आय वास्ते देग चलाई है, चड के अउय होई वास्ते तेग भी चलाई है जिन्ना सिंगां सिंगनियां ने तरम हेत सीस दितेने जिन्ना सिंगां सिंगनियां ने गुरू करादी सेवा वास्ते बंदबंद कटवाई जिन्ना ने चरखडियां ते चड़के वी सिखी केसा सुवासा संगनवाई जिन्ना ने तरम हारया नहीं लोग तरम हार देने संसार जेत दे संसार कमोंदेया पर अर्दास विच उन्नानु याद किता जांदा है जिन्नाने तन कुरबान कर लिया पर तरम नहीं हारिया जिन्नाने खोपड उत्रोणे मंजूर किते पर उन्नाने गुरू गुबिंद सिंग महराज दी मोहर केसानू अपने सिर्टों वक्रानी किता तान तो वक्रा नहीं किता ओस महान गुर्षिक बारे पाई सह पाई रतन सिंग जी पंगू लिख देने मजे मो बस्त थे पले सो पूले गाम हठी तपी साचो सती निहंग तारू सिंग नाम पाई रतन से पंगू केंदे मजे दे विच एक पेंड है पूला ओस पूले पिंड दे विच पाई जोद सिंग दे कार एस महान पवितर आत्मा दा जनम होया जिन्ना दा नाम तारू सिंग रख्या ते पाई रतन सिंग पंगू ने पाई तारू सिंग दी शक्षियत तों जानू करोन वास्ते नहांग शब्द नाल पाई तारू सिंग दे नाम दे नाल लाया परातन इतिहासक सरोतां दे वेच चाहे बाबा गुरुबक्ष सिंग जी जिनना अकाल तक सहब विखे सेरा बन के लाड़ी मोत दी वियाई चाहे पाई मनी सिंग जी पाई बुलाका सिंग जी बाबा तारा सिंग जी वाँ वाले बाबा दीप सिंग जी सरोतां वेच साड़े इतिहास काराने शहीदानू नहांग शब्द दे नाल सनमानिया पाई रतन सें पंगू केंदेने हठी तपी हठ करदेने गुरु की सेवा दा तप करदेने गुरू की सेवा दा, जप करदेने गुरू के शब्द दा, ते जनम तोई माता पिता ने सिखी केसा स्वासा नलनबोन दी गुड़ती दिती वही है जेस समें पाई तारू सिंग जी दा जनम हुन दै, ओस समें शिरी अकाल तक सैब दे जथे दार, खाल सा पंथ दी अगवाई कर रहेने सिंग सहिब दिवान दरवारा सिंग जी, बुड़े दाल दे दूसरे मुखी अठ साथ साल दी उमर दे वेच ओना पासों खंडे दी पौल लई, पिता जी चड़ाई कर चुके सन कर दे वेच केवल मा ते एक पैन विबी तारू, होन तेन जाने अपने कर दे वेच रह करके नाले सिखी कमाउंदे ने, नाले सेवा कर दे ने गुर सिखा दी, ते करें ते नजर आउंदे, पर जिस समय पाई तारू सिंग, उना दी माता, उना दी पैन शुकराना कर रही है, उस समय सिंगां दे हलात की ने, उस समय सेख के सिखी नबा आ रहे ने, उना हलाता नो जेकर वेखिये, ते रू भी कम जान दी है के सच मुछ, जिस तरह साड़े वड़े वड़ेरे सिखी सिख नबा आगे, आम बन्दा इस तरह सिख नहीं नबा साकदा। ते वे ने भी सेरवड के हकूमत दे समने पेश कर दिता जावे। केंदे समा आया जेडा खान बहादर जिनु जकरिया खान क्या जानदा है अपने दरबार देवेच बजीरानु पुछ दै नवाब मुलखईयन को पुछे सिंग के मरिजक खा है ने उगराही ने हलवाही ने आमदिनी चाकरी फिराहे नवाब केंदा अपने बजीराही केंदा सिंगा दे अगराही करण ते पबंदि लाई है सिंगाद भल वण ते खेती दे उते पबंदी लाई है काम भी नहीं कर सकते कोई किरतनी कर सकते शैरां वेच यह नहीं रह सकते जेडा किसे सेक्ष्म पाणी वी प्याएगा ओदे सारे दा सारा परवार सरकार बरबाद कर दवेगी ए मर्द है क्यों नहीं फिर वी रोज किते ना किते कोई ना कोई सिख नजर आई जान दा ए खतम क्यों नहीं हो रहे केंदा जिम पिंडन सिंगन पयो सोई पिंड उजाड मैं देयो जे किसे पिंड विच भी सिख नजर आउंदा है केंदा सरकार ते सारा पिंड उजाड दिन दी है ए सिख फिर भी किमें जिऊंदे ने ए मर्दे क्यों नहीं रिजक बिना ते कोई जिऊंदा नहीं रह सकदा पर ए ए मर्दे क्यों नहीं केंदे एक दुष्ट कहन लगा जी मुर्शद इनका वली भेयो है इनको आबे हियात दियो है केंदा जेड़ा इनना दा मुर्शद कामल सहभे कमाल गुरू गुबिंद सिंग पाथशा हुए है उनने इननों एक आबे हियात दिता है ए उस आबे हियात दे जिदो पांच चूले शाक लेंदे ने ए मरके भी नहीं मर्दे मौत दियां अखां चखां पाके भी मौत केंदे जदो नवाबे गल कर रहा वजीरा देनाल बड़ी जोर देनाल बौल उठेया एक दुष्ट तब ऐसे कहेओ सिंगन नह पुखे मरा हैं सिंगन पयो ऐस जग मा हैं उन देके पिछे खां हैं हर पगत नरंजनिया कें लगा नवाब साब ए पुखे नहीं मर्दे ऐसे केडे से ख ने हजे भी इस पारत दी तर्तीति पंज़ाब दी तर्तीति जेडे सेंघ जंगलान विच रेंदे नेंना ओ से करां तो प्रशादा बनांके जंगलां विच जाके पेला औना सिंगा नू लंगर शिक에서ूं देने फिर आप शाक देने उदो तक लंगर आप नहीं जदो तक सिखानू ना शकादेन ते नवाब जकरिया खान पोछदे भी ऐसे केडे सेखने जिननानू हकूमत दा डारी कोई नहीं केंदा हर पगत नरंजनिये फिरियों कही पूलो पेंडेक माजे अही तारू सेंग तहां खेती करे केंदा एक पूला पेंडे माजे दे वेच ओ थे रहन दे एक तारू सेंग नहांग केंदा ओ खेती करदे जिमीदारा ओदा पेशा है कारदे वेच विदवा पेंड विदवा माँ है पार ओ ओ ओदों तक खोद परशादा नहीं शाकदा जदो तक सिंगा नू जाके खवाना दवे ते जकरिया खेन केंदा उनू जाके समझाओ हकूमत नल मथा ना लवे हकूमत दे नल मथा लोण वाले दा परवार बरबाद करदेगी हकूमत की उनू मौत दा डर नहीं ते पाई रतन सेंग पंगू ने हर पगत नरंजनिये दे बोल दर्ज किते बड़े ते आनल सुने ओ जीवन वेच कमोन वाले ने कारदा थे सिखां दी ओ थे चुगली पया पर सिखां दी सिफ्ट तो रही है जकरिया खान केंदा उनू हकूमत दा डर नहीं ओ दा परवार बरवाद कर दे हांगा केंदा ओनानू डार नहीं केंदा डार क्यांओ नहीं केंदा शब्द चौंकी गुर अपने की करे सो मरने ते कि मनैक न डरे केंदा अमरत वेले योट के ओ अपने बाबे दी शब्द चौंकी कर दे हा अम्रत वेले उठके गुर्णानक दा जपजी साव पढ़ देया जड़ा जपजी साव करदा मुर्दियां च जान पादें दा जपजी पढ़न वाला मोत तो नहीं डरदा ए बचन कीता हर पगत नरंजनिये दी ये चुगलिया केंदा ए तारू सिंग है कौन ते हर पगत नरंजनिया केंदा तारू सिंग केंदा ओ गुर्णानक दा सिख है ते केंदा ओदा एक सभाव है जपरिया खान केंदा की सभाव है केंदा तारू सिंग दा सभाव है आप सहेवे नंग अर पोख देख सकाए ना सिंगन दोख केंदा पाई तारू सिंग आप पोख भी सह लिंदे पर जे किसे सिख दियुते दोखा जावे ते तारू सिंग नो नीद नी आउंदी पहलना जाके सिख दोख दूर करदे ये सिखांदा इतफाक सी, सिखांदा प्यार सी सिख सिख पर वारत जान इन पे है इतफाक महान सेख दूसरे सेख दी तो पनी जान कुरवान कर देंदा सी माफ करना आज सेख सेख दी जान लेन ते उतरिया हुया अपने पूरवजा तो सिखिया लईए आप दे मतलबां करके आप दी चुठी शानों शोकत करके पंत दे नाल गुर सिखा दे नल गदारी ना कमाईए जो साड़े पूरवजा ने सानों गुरती दिती है के आप सहें में नंगर पोख देख सकें ने सिंगन दोख ते दूसरा सभाव पाई तारू सेंग दा दसेया पाई रतन सेंपंगू केंदे ने आप गुजारें अगनी नाल सिंगन कलना पुशाक सवाल केंदा जदो सर्दियां दे देन उंदे ने सियाल उंदे ने ते सियालां दे वेच अक्सर लोग मोटे कपड़े पाया कर देया ठंड ना लाग जावे केंदा पाई तारू सिंग ऐसा सिदक वाला सेख है अपने कर देवेच अपनी माँ अपनी पैन दे नाल अग बाल करके अग सेख करके गुजारा कर लिन दे अपने तन ते कपड़े नहीं पोंदा पर वदिया तो वदिया पशाक सवा करके जंगल वेच सिंगानू देके होंदा है एप आई तारू सिंग दा सवाव है जकरिया खान केंदा एनू मेरे सामने कचैरी देवेच पेश किता जावे इथे हर पगतन रंजनिये ने दो सिखां दी चुगली लाई सी पहली पाई तारू सिंग दी दूसरी बाबा महताब सिंग दी जिनना मसे रंगड़ दा सेर बड़या सी दोवाँ दी चुगली लगी दोवाँ नू गिरफतारी दे अदेश जारी होये ते पाई तारू सिंग जी नू गिरफतार करन वास्ते ओना दे पेंड पूले केंदे वी पची फोज दे सिपाही पहुंचे उन्ना दे पेंड उन्ना दे करदा भुआ खड़काया पाई तारू सिंग जी अपनी पैन दे नाल सिंगान परशादा पंचोन बस्ते गए वे सन केंदे इदर माता जी रात दा परशादा तियार कर रे सन देग तरी वे सी किदर है पाई तारू सिंग दी माने वेख्या सिपाही ने हकूमत दे सिपाही ने जे सिपाही बुहे ते आए ने जरूर मेरे पुतर नो गिरफतर करना ए ने ते मा कबर आई नी मा ने पहले बोल कहे तारू सिंग भी मिल जावेगा पहलना आओ गुर्णानक दे कर दी देग तियार है आओ पहलना बैठ करके लंगर शाकलो जदो मा ने बचन कहे सिपाही एकवर हैरान जेवे कैन लगे मा माई तेनू नहीं पता असी तेरे कर प्रशादा शकन नहीं आए तेरे पुतर नू सरकार दे सामने पेश करन ली आए या तेरे पुतर नू बंदी बनावन ली आए या कैन लगी जो मेरे पुतर दे करमा विच लिखिया हुए ते मेरा पुतर सिखी केसा स्वासा नालन बाएगा जेस तरह गुरू ने लिखी है उस तरह हो जावेगा पर गुर्णान कदे कारदे सिखादा वी नियम है कारदे वेच पावे दुश्मन वी चालके आवे कदे दु पुखे टेड़नी वापस पेजना है एक कारण है जो तानुगुरु गोबिन सिंग जी ने शिरी दसम करन सायब दे विच बचन किते के देग तेग जग मैं दवु चला है राक आप महे और ना दला है संसार विच सिखादी जा देग चाल दिये जा सिखादी तेग चाल दि रहो विचार पाई तारु सिंग जी ने नू वापस आ गए सिपाहिया ने पाई तारु सिंग जी नू बंदी बनाया पेंड़ दे लोक कठे हो गए वेच सनातन परवार दे वीर वेच इसलाम मत दे वीर सारे परवार कठे हो गए सारे पेंड़ दे नाली बड़ा पियार सी ते सारे पिंड़े लोक कहन लगे भी वी पची सिपाही ने तारू सियां जे हुकम करें इशारा करें इन्ना नू इथी समेट दे आंगे ते नू गिरफ तारी देन दी लोड कोई नहीं ते पाई तारू सिंग जी कहन लगे कहन दे तो आडे वचन ता तो आनू मुबारक पर मिन्नू एक गालदा जवाब दो पंथ वधावन खातर ताईं इम अपने गुर कुली गवाई एस पंथ दियां जड़ा हरियां रहन एस पंथ दी जड़ा वद दियां रहन एस पंथ नू ते सरबंस वारिया उसके हम पंथी सदाएं मैं उस कलगियां बाले दा सेख खवाउना ते कलगियां बाले दा सेख खवा करके मरन ते हम केम टराएं कलगियां बाले दा सेख खवाके मैं गुरू तो बे मुखो के कि में पाज जावाँ जे आज मेरे सामने परचा प्या है ज जेस तरह मेरे गुरू गुबिंद सिंग दे लाला ने चमकार दी गड़ी वेच छाती वेच तीर खादे सी, आज गुरू दे थापडे ए तारू सिंग भी सिखी केसा स्वासा नलन बाके बखाएगा। आज आज आजे स्वासा नलन बाके बखाएगा। समने लेंदा ते पाई तारू सिंग जी ने वाहे गुरू की फते बुलाई अकाल अकाल कह उच सुनाई सुन नवाव तब सक्त पयो जिम उंगली काट जनलून लगयो केंदे जदो पाई तारू सिंग ने जकरिया खान दे समने अक्षां विच अक्षां पाक करके क्या वाहे गुरू जी का खालसा वाहे गुरू जी की फते ते गाज के गुरवर अकाल दा जिकारा लाया केंदे नवाव अपने तक्तों खड़ाओ के तड़ पुठेया इस तरह तड़ पया जिम जकरिया खान दी उंगल वड के किसे ने लून पहा दिता होगे बड़ा तड़ फिया केंदा इदी गुरू दी फते दी अवाज बंद करो इदी जबान खमोश कर देो पाई तारू सेंग हसन लग पे ते जकरिया खान केंदा है नवाब तब उस ऐस कहे ओ जो जिन्द चाहे तो आब है दीन नवाब जकरिया खान केंदा लगा जे जिन्दगी चाउने जे जीवन चाउने फिर आ दीने मजब कबूल कर ले छड़ दे गुरू की सिखी दा रस्ता ते जे गुरू सिखी नू शड़ के केस कतल करवा के दीने मजब कबूल करेंगा ते एक होर में तेरे समने पेश रखदां और जो चाहे मांग सों तान मुल्क और जमीन केंदे जे दीने मजब वे चाजावें केस कटवा दवें सिखी शड़ दवें तारू सिया आज जकरिया खान हार एक जगीर तेरे कदमा वेच राखदवेगा सरकारी खजाने दिया मोरां तेरे कदमा वेच राखदवेगा जिते भी तू हत लावेंगा ओ मुलक तेरे नाम कर देआंगा बस एक वर सिखी दा रस्ता छड़के तू सरकार दे हुकम दे पालना कर ले पाई तारू सेंग जी खेड़ खड़ा के से जकरिया खान केंदा तेनू हासा के सगाल दा तारू सेंग केंदे जे पेश ही रखनी है ते पेश मैं तेनू दस दा की रख केंदा की रखां केंदा तू दस कुछ ऐसे रा के सी सासी हुए नबा ओ जकरिया खान जे सिख्खां वास्ते कोई पेश रखी है ना सिख्खांगे पेश रखनी चाही दी है ए पेश रख भी सिख्खांदी केसां सुवसानालने बजावे ए पेश रख के मैं मरते जावां पर मैं कदे केस ना कटवावां ए सिखाँ दा केसा देनल प्यार सी मैंक बेनती करां आज पंथ देवेच बड़े शब्द पर चल्लत होगे जिनना दे मूत एकवी केस नी उन्दा साड़े कैदें दे जी सैज तारी सेखा केसर सिंग चिबर नू पड़ो पाई मती दास जीदे पोत्रे नू पड़ो ते पता लगेगा सैज तारी ओनी उन्दा जीदे सेरते केस ना ओन सैज तारी ओनू क्या जान्दा सी जीड़ा केसा तारी उन्दा सी सेरतो लेके पैर देंग उठे ता केस नहीं सी कटव उन्दा हजे सैज वेच खंडे दी पौल दी तियारी कार रिया हुं दा सी अमरत नहीं सी शक्या पर केस रखे हुं दे सी क्योंके सेख केस तो बिना नहीं हुं दा सिखी केसा दा नाम है जी केस नहीं ते सेख भी नी सदबाव साकदा सैज तारी ओओ है जिनने अमरत नहीं शक्या पर केस रखे वेया साधे पूर्वा जानू ए गल्दा पता सी ऐसली ओनार दास वेच जदो सिखी मंगी सिखानू सिखी दान ते सिखी किमें मिलेगी केस दान सिखी तो बाद सब तो पहलना केस मंगेया एक केसा देनल प्यार सी पाई तारू सिंग जी ने क्या ऐसा रा दस भी ऐस गुर सिखी केसा स्वासा नलने बजावे केंदे जक्रिया खानू गुसा आगया केंदे सुन नवाब तब गुसा खाया खोटा बचन मुखों अलाया जूतन मार उतारो बाल नयन बुलावो मुन्हों सार केंदे जक्रिया खानू गुसा आके बड़ा खोटा बचन कैन लगा केंदा आज जुती मेरे पैर दी इदे सेरते मार मार के इदे सेर गंजा कर देओ जे सिदी तरह सरकार दी इन नी मन दा जुतिया मार मार इदे केस चाड़ देओ जदो ए बचन जकरिया खाने किता पाई तारू सिंग जी दियां खान लाल हो यां खड़े हो गए बड़े रो वेच कैन लगे ओ जकरिया खान जबान संभाड के गल कर आवी गुरू का सेख नहीं तु जुती दी गल करदें तेरी जुती एक पासे हुन तारू सिंग दे पैर जुती नहीं वज्जी अद तारू सिंग भी शरीर शड़ के दरगा विचनी जावेगा ए बचन गुर सिंग दा पूरा भी होया सी केंदे जदो पाई तारू सिंग ने इस तरह किया केंदे नवाब ने किया नाई सदे जान तब नवाब नवन बलाए उनके सांध खुंडे होय जाए केंदे नाई आए कैंचिया तिखिया पाई तारू सिंग दे केस कटन लगे उस गुर सिंग ने फिर अरदास किती सहबे कमाल तन गुरू गोबन सिंग सचे पाच्छा तन तन माता सहब देवा तन तन शिरी गुरू गरंस सहब जी महराज किरपा करे ओ तो आड़ा सिख तो आड़े राते तॉरना चूंदाे किरपा कारके ऐश सिख दी चोली देवेच सिख्य केसाँ सवासानल नबहुन दी दात बक्ष देव现在 सिख्य अरदास सुन दी है आज सिख्य गुरू को लाके आज कारोबार मनननननन Jimmy sever आज सिख्य दी दात सिख्य ने स्वास्वास मंगणी है और शिखी दी दात मंगण तो सिख भी किते दूर रह रहा गुरू कुल आके करदास जरूर करो भी सिखी मिल जावे केंदे नाईया ने जदो कैंचियां चलाइया पाई रतन सिंग पंगू केंदे उनके संद खुंडे होए जाए ओना दियां कैंचियां खुंडीयां हो गें पही तारू सिंग्सम्दे केस कटे नहीं गए कैंदे उस वकत जकरिया खान केहन लगा मौची लियावो अब दो चार खोपडी साथ बाल उतारो कैंदे जकरिया खान देश जाता हुची सद्धे जान तिखी रंबी दे नाल जै इदे केस नी कटे जान दे इदा सारे इदा सारा खोपड़ी उतार दिता जावे केंदे पैनी थी रंबी करी केंदे इदरों मोचियां ने रंबी तिखी करनी शुरू कर दिती मोचिया ने रंबी तिखी किती है ओदर गुरू के सिख पाई तारू सिंग ने केंदे पहला ते अकाल अकाल सिंग जाप उचारे सुन सुन नवाब मुंदे कन सारे केंदे पाई तारू सिंग ने उची अवाज वेच जकारा गजाया जदो पाई तारू सिंग ने जकारा गजाया जकरिया खान ने उंगला अपने कन्ह बेच पाड़ियां केंदा शेती करके खोपड उतार देवे जकारे लोन तो बाज नहीं होंदा एह है गुर्शिखा दी नशानी खाल साजी केंदे रंबी थी पैनी करी मथेयों दाई दबाए आज सेरते मथा है ना केंदे तिखी रंबी मोचियां ने सब तो पहला मथे दे कोल लिया करके अंदर नू दाब दिती जदो मथे तो अंदर नू रंबी दबी या केंदे खोण वगना शुरू हो गया केंदे पैनी थी रंबी करी मथें दई दबाए मथे ते कन्ना ताई गिचियों दई पटाए केंदे ऐस तरह रंबी तिखी चलाऊंदे रे मथे तो दबाऊनी शुरू किती कन्ना तक ले आंदी कन्ना तो लेंदे लेंदे गिचि को लेा करके खोपडी नू जोर दी अंदर नू नपया केंदे सारे दा सारा खोपड ओ पाई तारू सेंग दे शरीर तो वखरा हो गया मैं बेनती करां इनना गुर्सिखां दी कुर्बानियानू ना पुलो आज करां दे वेच अपने बचेयानू इनना गुर्सिखां दाई ती आस पड़ाओ मैं मंजी साब दवान आलवी बेनती किती बड़ा पखंड पार्त दी तरती ते चालदा कोई पासपोटां ते लिका मारदा कोई परचे कड़ी जानदा सेख ओ थे पजी जानदे पर याद रखो तुसी पीरां दे नी वारस तुसी इनना शहिदां दे वारस हो जिनना ने खोपड उतरोने मंजूर कर ले पर अपने सिर्टो केस कटोने मंजूर नहीं किते रंबी दे नाल सारे दा सारा खोपड उतर गया पर सेंग जी मुखते सीना करी तान तान गुरमक केनी सरी जो पाई तारू सेंग ने क्या सी ओ पाई तारू सेंग दी केनी पूरी होई सेंग ने मूँ दे विचों एक वर सीना उचा रहा केंदे इद्रों खोपड उतरे आ दूजे पासे उसी वक्त नवाब को पयो सो बंद पिशाब केंदे पाई तारू सेंग दा खोपड उतरे आ दूसरे पासे नवाब दे पशाब दा बन पै गया केंदे इस तरह अपने तक्त ते बैठा तडप दा जी में जाल दे विचों मचली जमीन ते तार दिये ते मचली तडप दी है केंदे बड़े मौलवी सदे बड़े वैद सदे पर इलाज ना मिलेया मौलवी आनु केंदा कलमा पड़ो पड़ पड़ सेफी कलामन फूकें सुन सुन नवाब तबैतन हूकें केंदे मौलवी आके कलमा पड़ देया इलम सिद कर देया ओ जियों जो इ्लम पढ़ दे नवाब सुन सुन के होर ज़ादा तर्फदा पाई रतं संगं पंगू नुपुछे तर्फदा क्यों है काइन दे पाई तारू संग दी खोपडी उतारी सी पाई तारू संग नुँ क्या सी जुतिया मार के केश उतारांगा पर गुरू के सेखने क्या सी ए सेख दे पैर दी जुती तेरे सेरते वज्जेगी तेनू नरकां तक सटके आवेगी ओ बचन साचो औरे सन खाल साजी केंदे पाई से पाई तारू सिंग दे बचन शहीदाने परताख वरताए नवाब तडपया केंदे तडपया क्यों पाई रतन सें पंगू केंदे निले बाने शहीदन हाथ सोटें केंदे जकरिया खान वखान दे सामने निले बाने दे वेच गुरू के शहीदी नजर ओंदे सन जिनना दे हथां वेच मोटे मोटे सोटे मारें शहीद जियों पांग कोटें केंदे जेस तरह पांगनू कोट दे इस तरह शहीद जकरिया खान दा कोटा पे लोंदे या केंदे जिम जिम पीर नवाब पुकार है जैसतना जकरिया खान आप दे मुर्शदान उचेते करदा तेम तेम शहीद बहुत अकाव है तेओं तेओं शहीद होर जादा संताप देंदे अखीर तडपे आप केंदे अखीर समझ पैगई होन बंद खलासी नी ओनी तरले किते पाई तारू सेंग दे अपदे चरना दी जुती दे दे आज जकरिया खान तेरे कदमाच सेर तारदा है ये मेरे सेरते जुती मार के मेरी बंद खलासी कर दे ओ समय केंदे फिर पाई तारू सेंग दे चरना दी जुती चरना दा जोडा केंदे ओ, जक्रिया खान दे सिर्थे मारना शुरू किता केंदे एक जुती वज्जे जक्रिया खान केंदा एक होर मारो दुजी वज्जे केंदा एक होर मारो केंदे जिमें जिमें पाई तारू सिंग दे पैर दी जुती नवाब दे सिर्थे पैंदी है तेओं तेओं नवाबनू बंद खलासी मिल दी है अखीर जक्रिया खान दी मौत होई इदर पाई तारू सिंग ने जपजी सहवदा पाठ शुरू किता जपजी सहवदा पाठ रंब करके एकी दिन बीना खोपडतों जीवत शरीर करके रहे उस तरह शहीद सदाई जयोंदे जाग देया जपजी सहवदा पाठ करके अपना शुरीर करके चोला ते आगया पर वेखो बड़ा बड़ा सबक सानू सखाके गए पामे उस शहीदा जजनम दे आड़ा पर शहीदा दा असली जनम शहादत तो बाद हुंदा है लोक जम देने दसो के तुसी रोमियो जूलियट दे शेक्स पीर दे वारस नहीं तुसी सिखी केसा स्वासानल न बोन वाले पाई से पाई तारू सेंग जी दे वारस हो